नमस्कार संबीदा करमचारी आउट्सोर्स कर्मी दैनिक कर्मी साथियो आपका एक बार फीर हमारे चैनल पर करांतिकारी अभिननदन है स्वागत है दोस्तों आप सभी को जो है कि दिवाली की हार्दिक बधाई और सुब कमनाओं के साथ अगरिम बधाई देते हुए कमना करते हैं कि दिवाली का परब आप लोगों के जीवन में खुसियों का और हर्स का उलास का जो है कि महाल लेकर साबित हो और आप लोगों को सारी मनोकामनाओं को सरकार पूरा करे दोस्तो आज आप लोगों के उजवल भबीस के संबंद में कि जा रही करजवाही की जनकारी लेने हैतु हमारे सुतरों ने केंद्रीये कैबिनेट सेकरेटेरिये डिपाटमेंट के परधान सची उसे संपर का स्थापित कर ये सिधार्त से जनकारी प्राप्त किया उनसे जनकारी प्राप्त करने के करम में बहुत सारी बातों का जनकारी प्राप्त हुआ है वह सारा खबर हम आपको बताने जा रहा है उसे पहले यदि चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब वीडियो को लाइक और सेर कर दीजिएगा दोस्तो बिहार में जो है कि संबिदा कर्मियों का भविस हुजवल होने वाला है ब्यार के संबिदा कर्मी आउट्सोर्स कर्मी दैनी कर्मी जो है कि लगतार अपनी मांगो के समर्थन में अले हुए है इस बात की जनकारी हम लगतार सरकार को दे रहें और सरकार जो है कि सकरात्मक रूख अपनाते हुए पिछले वर्स बहुत सारे संबीदा कर्मी, आउट्सोर्स कर्मी और दैनी कर्मियों के मामलों का संग्यान ले चुकी है जिसमें कुछ संबिदा कर्मियों का बेतन बिरीधी हुआ आपने देखा उसी परकार जो है कि आप सभी का भी बेतन बिरीधी सरकार करने जा रही है बिहार सरकार के मुखमंत्री नितिस कुमार ने नारा दिया है 10 लाख रोजगार, 10 लाख नौकरी और संबीदा कर्मी के जीवन का कल्यान सरकार करेगी किन्तु जो है कि इसमें विपक्ष की भूमी का भी अहम होती है विपक्ष ने एक बार भी संबीदा कर्मी को अपना मूदा बनाने का काम नहीं किया विपक्षी राजनीतिक दलों ने 10 लाख नौकरी और 10 लाख रोजगार की बात तो की किन्तु संबीदा कर्मीयों के जीवन में उजियारा फैलाने है तो कोई भी पर्यास नहीं किया जिसकी वज़ा से मामले तो ठंडे पड़ रहे थे किन्तु हम लगातार इसको हवा दे कर जो है कि संबीदा कर्मीयों की बात को सरकार तक पहुँचाए और आज भी जो है कि पहुँचाने का काम कर रहे हैं और उनसे संपर का स्थापित कर संबीदा नियोजित कर्मीयों के जीवन में उजियारा फैलाने है तू सरकार द्वारा किये जा रहे कार्जों का जो है कि जैजा लिया और जैजा लेने के करम में बिहार के मुख सचीव एस सिधार्थ के द्वारा जो है कि बताया गिया कि बहुत जल्द संबिदा नियोजित कर्मी आउटसोर्स कर्मी और डैनी कर्मीयों के सारे कार जो लंबित पड़े हुए है उसका निस्पादन बिहार सरकार करने जा रही है बिहार सरकार की सोच है कि सम्भिदा कर्मी का बेतन 35,000 आउटसोर्स कर्मी का बेतन लग भक 30,000 और दैनी कर्मियों को 783 रुपे नियुंतम मजदूरी की दरे देने हेतु जो है कि नियम बना कर उसे लागू किया जाए। पंचायत रोजगार सचीव सहित जो है कि लाखो पदो पर कार्ज कर रहे 2007 से और उसके बाद के वर्सों में नियोजित निती सरकार के कर्जकाल में नियोजित संबिदा कर्मियों का कल्यान सरकार करेगी। जो है कि लाब देगी बिहार में लाखो की संखिया में डॉक्टर और इंजिनियर और परफेसर संबिदा पर कार्ज कर रहे हैं। इन सब की से आवाय सरकार नियमित करेगी और यह सब कुछ जो है कि करने की बाद बिहार सरकार के कैबिनेट सेक्रेटिरियेट डिपार्टमेंट के अपर मुक्सचीव मुक्सचीव जो है कि ये सिधार्थ के द्वारा जो है कि बताई जा रही है सिरिये सिधार्थ ने जो है कि हमारे सुत्रों को बताए हैं कि संबिदा नियोजित कर्मी, आउटसोर्स कर्मी, दैनी कर्मी का बेतन बिरिधी का मामला इस वर्ष चुनाओं के पूर्व जो है कि सरकार निप्टा देगी और तमाम लोगों को जो है कि तोपे के रूप में उपहार के रूप में बढ़े हुए मांदे का गीफ्ट सरकार दे कर इन लोगों की मांगों को पूरा करेगी सरकार का रूप सकरात्मक है फिर भी संबिदा पर नियोजित कर्मी कुछ साथ ही जो है कि नकरात्मक बाते सोच रहे हैं उन्हें लगता है कि अब वो अफ़स चुके हैं उनका जो है कि अब कुछ नहीं होगा तो यह जो है कि उनके मती भरम इसको कहा जा सकता है यह उनकी मांस आईशा है कि अनुसार सब को बेतन की बढ़तरी की लाभ मिलना ही चाहिए जिस तरह विकास मित्रों को 12,000-25,000 रुपए तक का मांदे और साथ में जो है कि बहुत सारी सुबिधाय कुल मिला कर जो है कि 28-30,000 रुपए जिस तरह सरकार की है उसी तरह विकास मीत्रों को राजकर्मी का दर्जा और तमाम छोटे-छोटे संबिधा कर्मी जिसमें जो है कि ग्राम कचहरी सचीव, नया इस्ट्रक्चर और जो है कि तमाम कर्मियों को लाभूसी परकार देकर और चोगूना से चोगूना बिरी देकर उन्हें जो है कि 30-35,000 की सिरेनी में लाकर और तमाम तरह की सुबिधायों से लेस करने का काम बिहार की सरकार को करना बाध्याता है क्योंकि बिहार सरकार केंद की मोधी सरकार ने पिछले दिनों 783 रूपए नियुनतम मजदूरी की धरे तै कर दी है जो असंगठित चेत्र में कार्ज करने वाले शंबिदा कर्मियों पर परभावी होगा